Two minutes cheesy kulhad pizza. वाह इतना टेस्टी, इतना चीज़ी, इतना इजी कि बच्चा भी इसे बना ले। बहुत ही सिंपल और चीज़ी रेसिपी आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ। मिनटों में बनने वाले इस चीज़ी kulhad pizza को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। छोटे तो क्या बड़े भी इसे चट कर जाएँगे। सबसे पहले हम मिक्सचर बनाएँगे। इसके लिए मैंने तीन ब्रेड स्लाइसेस के साइड्स रिमूव कर दिया और उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। वन फोर्थ कप कैप्सिकम डाल देंगे। साथ ही में हम यहाँ पे one fourth cup sweet corn भी डालेंगे। मैं यहाँ पे जो भी सब्ज़ियाँ डाल रही हूँ, उन्हें आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। चॉइस के अकॉर्डिंग डालें और चॉइस के अकॉर्डिंग आप इसे स्किप भी कर सकते हैं या जो घर पे अवेलेबल है। कटे हुए प्याज डाल दिए। साथ ही मैंने यहाँ पे कटे हुए टमाटर भी डाल दिए। इनकी मैंने बीज रिमूव करके इसमें कट करके डाला है। एक टीस्पून हम यहाँ रेड चिली फ्लेक्स और साथ ही में एक टीस्पून हम यहाँ पे ऑरिगेनो डालेंगे। आधा टीस्पून हम यहाँ काले मिर्च पाउडर डालेंगे और आधा टीस्पून ही हम यहाँ इसमें नमक डालेंगे। तो इस तरह से ये बेसिक सभी pizza वाले मसाले हमने इसमें सब्जियाँ डाल दी है। अब हम इसे थोड़ा सा लिक्विड करने के लिए one fourth cup tomato ketchup डालेंगे और साथ ही में वन फोर्थ कप हम यहाँ पे मेयोनीज डालेंगे। आप इसके अंदर थोड़ा सा cheese भी डाल सकते हैं यदि आप चाहते हैं तो। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इस तरह से ये मिक्सचर बनाकर पहले से ही रख सकते हैं ताकि जब इसे खाना हो फटाफट से इसे हम कुक करेंगे और एंजॉय कर सकते हैं। तो ये मिक्सचर हमारा तैयार है। अब मैंने यहाँ पर इस तरह से ये दो कुल्हड़ लिए हैं जो मेरे पास थे। अब हम इन्हें तैयार मसाले से भरेंगे। यदि आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल चाय वाले जो कप्स होते हैं उनमें भी इन्हें बना सकते हैं। और इस तरह से हमें यहाँ पे स्टफिंग को थ्री फोर्थ तक भर लेना है और हल्का से इसे दबा लेना है ताकि जब हम इसे एंजॉय करें तो हमें फुलफिलिंग लगे और अच्छा लगे खाने में। तो इसे अच्छे से प्रेस ज़रूर कर लीजिए। तो थ्री फोर्थ इस तरह से भरने के बाद में हम इसके ऊपर और इसी तरह से सब्जियाँ और सभी चीज़ों की एक एक करके लेयरिंग लगाएंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको आगे बताऊंगी कि ये ओरिजिनली कुल्हड़ में कैसे बनता है, तो वीडियो को ध्यान से देखें। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा मोज़रेला Cheese लगा रही हूँ। मैं यहाँ पे कोई भी क्वांटिटी नहीं बता रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। आपको कम पसंद है कम डालिए, ज़्यादा पसंद है ज़्यादा डालिए, और ऑब्वियस है कि ज़्यादा ही पसंद है तो ज़्यादा ही डालेंगे आप। तो इस तरह से मैं वापस एक एक लेयर यहाँ पे सब्जियों की लगा रही हूँ। बहुत ज़्यादा ना लगाएं, बस थोड़ा थोड़ा सा आप यहाँ पे सब्जियों को इस तरह से डालते जाएं। तो देखिए मैंने जो सब्जियाँ मिक्सचर में डाली थी सभी सब्जियाँ करीब करीब मैंने यहाँ पे ऊपर वापस से डाल दी है और इन्हें भी हम हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये नीचे बैठ जाए और हम उसके ऊपर और ढेर सारी cheese लगा सकें। तो इस तरह से अब हम यहाँ पर वापस से cheese की एक लेयर लगाएंगे। इस तरह से यदि आप लेयर्स लगाएंगे तो आपको pizza का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और कोई बिलीव भी नहीं करेगा कि इस तरह से भी pizza बनकर कर हम एंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ढेर सारी यहाँ पे मोज़रेला Cheese लगा ली है। ध्यान रखें इस pizza के लिए आपको मोज़रेला cheese का ही यूज़ करना है। चेडार या फिर आप जो प्रोसेस cheese लगाएंगे उसमें चीज़ी इफ़ेक्ट नहीं आएगा। तो वापस से मैं इसे और कलरफुल और ब्यूटीफुल लगाने के लिए थोड़ी सी कैप्सिकम, टमाटर और साथ ही मैं थोड़े से मैं स्वीट कॉर्न इस तरह से रख दूँगी ताकि ये कलरफुल लगे और टेम्पटिंग लगे और देखते ही लगे कि हम इसे खा लें। मैं थोड़े से यहाँ पर ये ऑलिव्स की एक एक स्लाइस भी लगा रही हूँ। हल्का सा आप यहाँ पे ऑरिगेनो और रेड चिली फ्लेक्स को भी बुरक सकते हैं। आप चाहे तो हल्का सा नमक और काली मिर्च भी यहाँ डाल सकते हैं। यदि आपके पास में एलोपिनोज है तो वह भी आप लगाइए, बहुत ही मज़ा आने वाला है। अब मैं वापस से आपको ये बता रही हूँ कि मैंने ये मिट्टी का कुल्हड़ लिया है, उसे भी मैंने सेम इसी तरह से स्टफ़ किया है और मैं यहाँ पर इसे भी सेम इसी तरह से ऊपर गार्निश कर रही हूँ ताकि ये भी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगे। तो इस तरह से यदि आपको ये मिट्टी वाले कुल्हड़ पसंद है और ये इजीली अवेलेबल है आपके आसपास तो इसमें ज़रूर बनाइएगा। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार होता है और बहुत स्मोकी फ्लेवर होता है। तो मैंने दोनों तरह के कुल्हड़ को बनाकर इस तरह से तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, उसे मैंने प्रीहीट कर लिया और एक नीचे मैंने जाली रख दी है और इन कुल्हड़ को मैं यहाँ पे आप यहाँ पे मिट्टी के भी रख सकते हैं और इस तरह से चीनी मिट्टी वाले भी रख सकते हैं और इन्हें ढक कर हम करीब पाँच मिनट के लिए इसे cheese मेल्ट होने तक रखेंगे। साथ ही अवन में मैंने यहाँ पे माइक्रोवेव पे हाई टेम्परेचर पर इसे वन मिनट के लिए इस तरह से कुक होने के लिए रख दिया है। ध्यान रखें हमें इसे माइक्रोवेव मोड पे ही रखना है और वन मिनट के लिए इनफ है। और आप देख सकते हैं cheese कितना मेल्ट होके आ रहा है। अभी इसे देखते ही आ रहा है ना मुँह में पानी। अभी तो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, अभी आप देखिएगा आगे इसमें और कितना मज़ा आने वाला है। तो इस तरह से ये काफ़ी गर्म है, थोड़ा ध्यान से निकाल लीजिए। ये कपड़े से निकल नहीं रहा था तो मैंने इस तरह से इसे निकाल लिया है, लेकिन काफ़ी गर्म है ये। और इसका अभी चीज़ी इफेक्ट देखिए, वाह। अब इस समय किस किस के मुंह में पानी नहीं आया वो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि ज़रूर आया होगा। बहुत ही यम्मी और टेस्टी डिलीशियस रेसिपी है ये। और देखिए कढ़ाई में ये पाँच मिनट लेता है, तो इस तरह से हम इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं, प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। जितने भी कप्स आपको इसे चाहिए इस तरह से तैयार कर लीजिए। जब खाना हो तब आप इसे बस आपको इसे कुक करना है। बस सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पे आपको ये रेसिपी दी है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर बताइए। और किस तरह की इस तरह की और फटाफट वाली रेसिपी चाहिए हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you.